Hello friends, welcome back to my channel JSSC WALLAH। चलिए दोस्तों, झारखंड सचिवालय को हम लोग को प्रैक्टिस सेट पाँच है, पंद्रह है, सॉरी पंद्रह है झारखंड के, ठीक है। झारखंड जीके आपको पता ही है कि सीजीएल एग्जाम में चालीस क्वेश्चन है, झारखंड जीके से पूछा जाएगा। चालीस गुना तीन, एक सौ बीस नंबर आपका झारखंड जीके से पूछा जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा ये महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाला है। एक सौ बीस नंबर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है दोस्तों। इसलिए झारखंड जीके पे फोकस बढ़िया से करना है। प्रैक्टिस सेट पंद्रह इस बार सचिवालय पार। यदि आप एसओ का सपना देखें तो रेगुलर बेसिस पर पढ़ाई कीजिए। आप जितना भी कंटेंट आपको देखना है JSSC WALLAH यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा, सबका अलग से प्लेलिस्ट बना दिए। बहुत बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों, यकीन मानिए क्वेश्चन आपको रेगुलर बेसिस पे यहाँ देखने को मिलेगा और उस टाइप क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा, देखिएगा आप, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं आज का सवाल क्या क्या बनने वाला है। और कुछ लोग कमेंट था कि अब सर आप धीरे धीरे बोलिए, थोड़ा सा बड़ा स्पीड होता है, तो कोई ना दोस्तों ऐसे स्लो थोड़ा कर देंगे, स्लो कर देंगे थोड़ा सा स्पीड वीडियो लंबा बन जाएगा। थोड़ा सा फास्ट बोलने का आदत है वैसे, और कोई भी चीज़ हम फास्ट ही बोलता हूँ, ठीक है। लेकिन चलिए आप लोग बोल रहे तो थोड़ा स्लो कर देता हूँ, थोड़ा आराम आराम से बोलेंगे, ठीक है। चलिए चलिए एक सौ ग्यारह नंबर बताइए, निम्नलिखित खनिजों में से कौन सा झारखंड के बगरू पहाड़ी में महत्वपूर्ण रूप से पाया जाता है? सबसे पहले आपको बगरू पहाड़ी है कहाँ? तब बगरू पहाड़ी कहाँ है दोस्तों? लोहरदगा में। कहाँ है? बगरू पहाड़ी लोहरदगा में, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछेगा बगरू पहाड़ी में क्या निकलता है, तो आपको निकलता है वो बताना है आंसर। और सबसे पहले पूछेगा बग-, बगरू पहाड़ी जो है वो लोहरदगा, लोहरदगा जिला में पाया जाता है, ठीक है। कहाँ पे? लोहरदगा जिला में। क्या पाया जाता है? बॉक्साइट। बी से बगरू, बी से बॉक्साइट। बगरू पहाड़ी में बॉक्साइट सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जो कि लोहरदगा जिले में है। इनमें से कौन सा जंगली घास है जिसे कटोरे, पेन स्टैंड्स, कोस्टर और मेट में बुना जाता है, या डाइड और कठिन और रंगीन बक्से, गुड़िया, टेबल मेट और क्रिसमस पेड़ की सजावट में बुना जाता है? राजघास, पंपास घास, सवाई घास, बरमूडा घास, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सवाई घास। कहाँ पर हो जाएगा इसका दोस्तों? सवाई घास, ठीक याद रखना आपको। माइकायुक्त मिट्टी झारखंड में निम्नलिखित में से कौन सा स्थान पर पाई जाती है? माइकायुक्त, ये तो आसान आप लोग मार दीजिएगा, माइकायुक्त बोल रहा है तो आप मार दीजिएगा, पक्का मारिएगा। तो ये हो जाएगा कोडरमा और झुमरी तिलैया, ये जो पता ही है आपको, कोडरमा और झुमरी तिलैया माइकायुक्त मिट्टी पाया जाता है, ठीक है। ये is right answer. Jharkhand Bharat में निम्नलिखित में से किस किस्म का रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है? भारत में निम्नलिखित में से किस किस्म का रेशम बताना है, रेशम किस किस्म का पाया जाता है? तसर उत्पादन के मामले में याद रखिएगा झारखंड पहला स्थान आता है इंडिया में। तसर उत्पा-, उत्पादन के मामले में झारखंड का स्थान पहला है इंडिया में, याद रखना, ठीक है। तो कौन सा होगा? तसर सिल्क। कौन सा? तसर सिल्क पहला रैंक आता है झारखंड यहाँ से इंडिया में आता है। कृषि विभाग के अनुसार झारखंड कितने कृषि जलवायु उपक्षेत्र में विभाजित है, बताइए।
बताइए, कृषि विभाग के अनुसार झारखंड कितने कृषि जलवायु के उपक्षेत्र से विभाजित है? तीन, पाँच, चार, दो, एक, बताइए तो इसका आंसर हो जाएगा तीन तीन में, ठीक है, याद रखिए इसका आंसर थ्री हो जाएगा। सी और थ्री इसका राइट आंसर। तीन जलवायु, कृषि जलवायु, कितने कृषि जलवायु उपक्षेत्र उपक्षेत्र में उपक्षेत्र में विभाजित है? तो तीन याद रखना आपको, ठीक है। कौन युग सुमेलित नहीं है, बताना कौन सा गलत है इसमें से, बता दीजिए। भारत वेस्टफालिया लिमिटेड नामकुम, <laughs> भारत वेस्टफालिया लिमिटेड नामकुम सही है। Hindustan steel limited, Hindustan steel limited है, हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड ये कहाँ पे? धनबाद में, ये बात भी सही है। करगाली कोलवासरी, करगाली कोलवासरी बोकारो में। Indian steel and wire products limited ये कहाँ पे बताइए? Indian steel and wire products limited Ranchi में नहीं है दोस्तों, ये जमशेदपुर में। कहाँ पे? ये जमशेदपुर में, याद रखिएगा, ठीक है। इंडिविजुअल याद रखना है। भारत वेस्टफालिया लिमिटेड नामकुम, हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड धनबाद, कर, Kargali Coalvassery Bokaro, Indian steel and wire products Jamshedpur. इसका आंसर हो जाएगा डी। इनमें से कौन सा अभ्यारण्य झारखंड में स्थित है? अच्छा, स्थित है पूछा है। बांदीपुर, बांधवगढ़ पता है, बांदीपुर बेंगलोर कर्नाटका, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश। तोपचाची ये है झारखंड में, कौन सा है? तोपचाची। ये कहाँ पे दोस्तों? ये आपको पता ही होगा, ये धनबाद जिले में। कहाँ पे है? धनबाद जिले में। अच्छा, इसका स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ कब बताइए? उन्नीस सौ अठहत्तर में। ईयर पूछ देगा एग्जाम में, तोपचाची अभ्यारण्य का स्टेब्लिश ईयर उन्नीस सौ अठहत्तर, याद रखना आपको। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को नज़रबंद रखने के लिए कलकत्ता से रांची कब लाया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रांची में अंजुमन इस्लामिया और मदरसा नाम का संस्थापक स्थापना किया था। अंजुमन इस्लामिया पूछता है क्वेश्चन में, अंजुमन इस्लामिया मौलाना अबुल कलाम ने इस मौलाना अबुल कलाम ने स्थापना किया था, बताइए। तो क्या बताइए? 1916 में, ठीक है। कि कब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को नज़रबंद रखने के लिए कलकत्ता से रांची लाया गया था 1916 में, लगभग लगभग उन्नीस तीन साल के बाद ये यहाँ से रिहा होता है उन्नीस सौ उन्नीस, ठीक है, याद रखिए, लगभग तीन साल यहाँ रहा था, ठीक है। इसका आंसर बी हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य, गलत कौन सा है, रॉन्ग पूछा है, ठीक है, रॉन्ग देख लेते हैं कौन से।
चलिए देखते हैं क्या क्या है, पढ़ लिए आप लोग, ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। रामानंद तिवारी के नेतृत्व में जमशेदपुर के पुलिस दल ने विद्रोह किया था। रामानंद तिवारी जमशेदपुर, ये बात तो बिल्कुल सत्य है। रामानंद तिवारी याद रखिएगा, रामानंद तिवारी इससे रिलेटेड है जमशेदपुर, याद रखिए सही है। छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ बयालीस देवघर को अशरफी लाल शहीद हो गए थे। उन्नीस सौ बयालीस में देवघर के पहले पूछा अशरफी लाल कहाँ से है, तो याद रखिए अशरफी लाल जो देवघर में शहीद हो गए थे, ये बात भी सही है। दुमका में इस आंदोलन का नेतृत्व आमवती देवी एवं प्रेमा देवी, दुमका में आमवती देवी और प्रेमा देवी दुमका से, ये बात भी सही है। प्रफुल्ल चंद्र पटनायक को हो जनजाति आंदोलन का निर्देशन कर रहे थे, याद रखिए प्रफुल्ल चंद्र पटनायक जो है ना हो जनजाति नहीं था दोस्तों, बताइए कौन सा था, याद रखिए पहाड़िया जनजाति, पहाड़िया जनजाति का आंदोलन निर्देशक कर रहे थे, याद रखिए, ठीक है। इसका आंसर ये गलत है। प्रफुल्ल चंद्र पटनायक पहाड़िया जनजाति के आंदोलन का निर्देशक कर रहे थे। रामानंद तिवारी जमशेदपुर दिमाग रखना है। उन्नीस सौ बयालीस देवघर में अशरफी लाल का हो गया था, शहीद हो गया था। और दुमका में किसका आंदोलन, आमवती देवी और प्रेमा देवी दुमका से, ठीक है। 120 मानभूम के मान राजवंशी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? मानभूम के बताना है, असत्य बताना है कौन सा है मानभूम से रिलेटेड। चलिए है तो मानभूम का मानभूम, ठीक है, मानभूम राजवंश की जानकारी का स्रोत इसको शिलालेख से, इसको शिलालेख से है, असत्य पूछा है ना, बताइए इसको से नहीं है दोस्तों। मानभूम राजवंश की जो जानकारी जो मानभूम का वो है दूध पानी, कहाँ से है? दूध पानी से। दूध पानी कहाँ पे दोस्तों? ये हजारीबाग में, वहाँ से मिला इसका। इसका मतलब असत्य यही, इसका आंसर यही हो जाएगा। फिर, फिर भी चार सौ पढ़ लेते हैं। मानभूम राजाओं के द्वारा भूमि स्वराज आंदोलन चलाया गया था मानभूम द्वारा, ये बात तो सही है। मानभूम राजाओं द्वारा सबर जनजाति की महिलाओं पर अत्याचार किया गया था मानभूम राजाओं द्वारा। सबर, देखिए मानभूम राजाओं के द्वारा सबर जनजाति पर, सबर जनजाति की महिलाओं पर अत्याचार किया गया था, ये बात भी बिल्कुल सही है। यह राजवंश मानभूम, धनबाद एवं हजारीबाग क्षेत्र में फैल गया था, सही बात है। तो याद रखना आपको जो मानभूम राजवंश की जो जानकारी है स्रोत कहाँ से मिलता है दोस्तों? ये मिलता है दूध पानी हजारीबाग। तो दूध पानी हजारीबाग मानभूम याद रखना है, मानभूम राजा दूध पानी हजारीबाग। दूसरी बात, मानभूम राजाओं ने सबर जनजाति के महिलाओं को अत्याचार किया था, ये पॉइंट भी याद रखना है। इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। झारखंड के किस नागवंशी राजा को गिरफ्तार कर ग्वालियर के किले में रखा गया था? ये तो आसान क्वेश्चन है ये, क्यों? क्योंकि हीरो का फर्क ज़्यादा था। किसका नाम था बताइए? इसका नाम बहुत फेमस था दुर्जन साल, ठीक है।
चलिए। चलिए दोस्तों तो इसका इंपॉर्टेंट इसका दुर्जन साल होगा। क्या होगा? दुर्जन साल। इससे इंपॉर्टेंट क्या है? कितना साल तक जेल में रहता दोस्तों? बारह साल। दुर्जन साल, ठीक है। दूसरी बात, ये जो नागवंशी राजा गिरफ़्तार जो करवा था, क्या नाम था उसका? ये ये था, ये दिल्ली सल्तनत का कौन था ये? ये क्या नाम था? जहांगीर। जहांगीर, ठीक है। जहांगीर ने पकड़वा के उसको भेज दिया था ग्वालियर के जेल बारह सालों के लिए, ठीक है। फिर बाद में इसको छोड़ दिया था छः हज़ार रुपये कितना? छः हज़ार रुपये कर महीना सालाना जो भी था, सालाना देना था छः हज़ार, याद रखना कितना? छः हज़ार देना था सालाना। कौन बोला था ये? जहांगीर ने बोला था, ठीक है। इसको दुर्जन शाह, इसका नाम है, दुर्जन नाम था, इसका शाह शाह की उपाधि मिला था, याद रखिएगा, यही दिया था दुर्जन शाह ने दिया, ठीक है, याद रखना है। दुर्जन शाह के शाह को उपाधि जहांगीर ने दिया था इसको। अरे सॉरी सॉरी, एक सौ इक्कीस। पहाड़ी विद्रोह का संबंध में से कौन सा सत्य पूछा है? अच्छा एक सौ बाईस का बताए सत्य कौन बताना आपको, सत्य पूछा। पहाड़िया विद्रोह सत्रह सौ बिरासी से लेकर सत्रह सौ बहत्तर, पहाड़िया विद्रोह, पहाड़िया ना सत्रह सौ बहत्तर से बिरासी, ये बात सही है, ठीक है, ये सही है। या सर्वप्रथम रम, रमना आहड़ी के नेतृत्व में होता, जो पहाड़िया विद्रोह हुआ था ना, पहाड़िया सत्रह सौ बिरासी से लेकर सत्रह सौ नहीं सॉरी सत्रह सौ सतहत्तर से लेकर सत्रह सौ बिरासी ने, तो रमना आहड़ी, कौन? रमना आहड़ी के द्वारा नेतृत्व किया गया था, ये बात सही है। महेशपुर की रानी सर्वेश्वरी ने इस विद्रोह का नेतृत्व सत्रह इक्यासी बिरासी में किया था, सही है, तो इसका ऑल ऑफ दीजिएगा, सही, सारा सही है। भूमिज विद्रोह कब हुआ था? ये क्वेश्चन फिर रिपीट हो गया, बताइए, पहले करवा चुके हैं इकतीस बत्तीस में ना, बताइए। भूमिज विद्रोह, इसका नाम पूछता गंगा नारायण, कौन किया था इसका नेतृत्व? गंगा नारायण, गंगा नारायण नाम देख लीजिएगा, ठीक है। तो कब होता है? बत्तीस तैंतीस था शायद, अठारह सौ बत्तीस तैंतीस, हाँ, इसका आंसर भी हो जाएगा। तो भूमिज विद्रोह का हुआ था अठारह सौ बत्तीस तैंतीस में, गंगा नारायण सिंह ने इसका नेतृत्व किया था, मानभूम में हुआ था, ठीक है। यहाँ इसका पूछ देगा कि इसके साथ जो किस समाज के लोग इसको साथ दिया था उस टाइम पे, तो कोल और हो, कौन? कोल और हो विद्रोह ने इसको जम के साथ दिया था, हाथ खोल के दिया था साथ इसको, ठीक है। जनजातियों के इस विद्रोह में गंगा नारायण ने खुल के साथ दिया था। अच्छा, इसको मारने वाला व्यक्ति का नाम बताइए जो गंगा नारायण को शहीद कर दिया था, तो याद रखिएगा क्या नाम था इसका? इसका नाम था, बोलिए बताइए, इसका नाम था चेतन सिंह। खरसावां में युद्ध हो रहा था, चेतन सिंह खरसावां में युद्ध हो रहा था, कहाँ पे? खरसावां में। उस टाइम पे ये शहीद हो गया था, चेतन सिंह ने इसको मारा था। डेट पूछ सकता है तो तैंतीस में, कब? अठारह सौ तैंतीस में, ठीक है। अच्छा, इसका जो जो चेतन सिंह कहानी बहुत लंबा है इसका। चेतन सिंह ने इसका सर काट के अलग कर दिया था, और इसका जो सर था ना, सिर जो था, वो किसके पास भेजा था? कौन सा राजा के पास? अंग्रेजों के साथ किले काट कर will Wilkinson के पास, किसके पास भेज दिया? विल्किंसन के पास भेज दिया था, ठीक है। चलिए याद रखिएगा, जो सर काट के किसके भेजा? विल्किंसन।
विलकिंसन के पास भेज दिया था कौन? चेतन सिंह ने गंगा नारायण सिंह का सर काट के विलकिंसन के पास भेज दिया था। अच्छा, भूमिज विद्रोह जो हुआ था मुख्य कारण क्या था? तो याद रखना, भूमिज विद्रोह का मुख्य कारण था कंपनी द्वारा जमींदारों पर अत्यधिक राजस्व थोपना था, अत्यधिक मामले में राजस्व मांगा मांगा जा रहा था, ठीक है, इसीलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। चलिए, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, गलत बताइए कौन है। चलिए, 1946 में संसदीय चुनाव में जयपाल सिंह खूंटी से विजय हुआ था? नहीं दोस्तों, 1946 में जो हुआ था संसदीय चुनाव आदिवासी महासभा का तीन सीट प्राप्त हुआ था, ठीक है, उसमें से जयपाल सिंह क्या बोलते हैं इसको, को इसमें जीता नहीं था दोस्तों, याद रखिए जयपाल सिंह ने जीता नहीं था, जो क्या बोलते हैं इसको कांग्रेस के प्रत्याशी था, क्या था, पूर्णचंद मित्रा था, पी मित्रा करके कुछ था वो, वो ने जीत जीत हासिल किया था, इसका मतलब ये गलत हो गया, ठीक है। हालांकि चार ऑप्शन देख लेते हैं, ये जीता नहीं था, उन्नीस सौ छियालीस में चुनाव हुआ था जरूर, लेकिन जीता नहीं था। उन्नीस सौ छियालीस में मुस्लिम लीग के सहयोग से जयपाल सिंह संविधान सभा को सदस्य निर्वाचित हुए थे, सही बात है। जयपाल सिंह मुंडा ने संविधान सभा में आदिवासी नेता के रूप में प्रतिनिधित्व किया था, ये बात भी सही है। आगे देखते हैं, खरसावां गोलकांड एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। चलिए, तो खरसावां जो गोलकांड याद रखना है एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, ध्यान रखना है, ठीक है, एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, सैंतालीस तो सबको पता है, लेकिन एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को खरसावां का गोलीकांड हुआ था। पूछ देगा एग्जाम में तो क्या मानेगा, अड़तालीस मारना एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को। छोटा नागपुर संयुक्त संघ का गठन कब हुआ था? चलिए, तो छोटा नागपुर, छोटा नागपुर केसरी के नाम से जाना होगा किसको? चलिए बताइए, छोटा नागपुर संयुक्त संघ का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, और इसका जो नेतृत्व किया था सुखदेव महतो ने किया था, ठीक है। कौन किया था? छोटा नागपुर संयुक्त संघ उन्नीस सौ चौवन में सुखदेव महतो के द्वारा किया गया था, ठीक है। बाद में आपको पता होगा कि बाबू रामनारायण सिंह को अध्यक्ष बने थे, बाबू रामनारायण सिंह छोटा नागपुर संयुक्त संघ का उन्नीस सौ चौवन में जो हुआ था स्टेब्लिश, बाद में इसका अध्यक्ष बने थे, ठीक है। जितना याद रखना आपको, उन्नीस सौ चौवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। रामगढ़ राजवंशी की स्थापना कब और किसने की थी? रामगढ़ राजवंशी बताइए। डेट तो आपको रट्टा, ये रामगढ़ काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों, तेरह सौ अड़सठ डेटा मार लेना, ठीक है, तेरह सौ अड़सठ में याद ही रखना है। और कौन सा? बागदेव सिंह, तेरह सौ अड़सठ में बागदेव सिंह।
ठीक है दोस्तों, बहुत सारा से बागदेव सिंह हो गया इसका, ठीक है, सिसिया में उर्दा, हेमंत सिंह बादम से थे, दलेल सिंह रामगढ़ से, रामगढ़ से थे, तेज तेज सिंह इचाक से थे, याद रखिएगा, और ब्रह्मदेव पद्मा से। तो इसका जो नाम पूछ सकता अलग, ठीक है, जैसे कि रामगढ़ से कौन था? बगदेव सिंह। चलिए, अच्छा हेमंत सिंह कहाँ से था? हेमंत सिंह देखिए, हेमंत सिंह कहाँ थे? बादल से थे, बादम से थे, ठीक है, और बादम से थे। चलिए, और दलेल सिंह बोलेगा तो दलेल सिंह रामगढ़ से थे। दलेल सिंह बाद में जो रामगढ़ के बने थे, पहला तो बगदेव सिंह थे, लेकिन बाद में रामगढ़ में दलेल सिंह बने थे, ठीक है। तेज सिंह जो था, तेज सिंह इचाक के थे, और एक नाम है, क्या बोले, पद्मा का, पद्मा का कौन थे? ब्रह्मदेव। क्या नाम था? ब्रह्मदेव, ब्रह्मदेव सिंह पद्मा से, ठीक है। इसका आंसर याद रखिएगा तेरह सौ अड़सठ ए। चलिए, करम नाम किस चीज को दर्शाता है? करम, तो याद रखिए करम एक पेड़ को दर्शाता है। किसका? एक पेड़ को दर्शाता है करम। इनमें से कौन सी झारखंड की चित्रकला शैली है? चलिए, तो ये मधुबनी, जादूपटिया, तंजोर, कालीघाटी। तो याद रखिए जादूपटिया ये झारखंड के चित्रकला शैली है, ठीक है, झारखंड के चित्रकला शैली है। ये संथाल जनजाति में बहुत फेमस है। किसमें पूछता है जादूपटिया किसके लिए? संथाल जनजाति के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस माना जाता है। इसको संथाली भाषा में जादू बोलते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड के मल्होर और तांती जनजाति द्वारा एक परंपरागत प्राचीन धातु शिल्प है? धोकरा, कंची, ओकरा, दरजोदी। तो ये धोकरा हो जाएगा, ठीक है। उरांव जनजाति भाषा एवं प्रजाति दोनों दृष्टि से किस जाति के हैं? उरांव जनजाति भाषा एवं प्रजाति। उरांव तो पता ही है दोस्तों, साउथ इंडियन के नाम से याद रखा, द्रविडियन, द्रविड़, ठीक है। मुंडा जनजाति के सर्वोच्च देवता कौन है? चलिए, तब मुंडा जनजाति का सर्वोच्च देवता कौन है दोस्तों? सिंह बोंगा, ठीक है। कौन है? सिंह बोंगा। अच्छा, हाथू बोंगा कौन है? हाथू बोंगा मुंडा जनजाति में हाथू बोंगा किसको बोलते हैं? तो ग्राम देवता को याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन पूछा हुआ है, ग्राम देवता हाथू बोंगा, जैसे सिंह बोंगा पर सर्वोच्च देवता माना जाता है, हाथू बोंगा ग्राम देवता, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। और को, और देखो मरांग बुरु, मरांग बुरु देखो पहाड़ देवता क्या बोलते हैं दोस्तों, बताइए। पहाड़ देवता को बोलते हैं, आ, क्या बोलते हैं?
बुरु बोंगा बोलते हैं, ठीक है। एक जल देवता पूछ सकता है आपको, देव, जल देवता बताइए इसका लास्ट है, बताइए क्या बोलते हैं मुंडा जनजाति में जल देवता को क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? इकीर बोंगा, इकीर बोंगा, ठीक है, याद रखिएगा इकीर बोंगा किसमें? जल देवता। तो जल देवता याद रखना इकीर बोंगा, ग्राम देवता याद रखना हाथू बोंगा, और सर्वोच्च देवता सिंह बोंगा, ठीक है, याद रखना आपको। इकीर बोंगा कितना, फिर से बोलिए, इकीर बोंगा जल देवता, ठीक है। चलिए, निम्न में से किस विदेशी यात्री ने भारत भ्रमण के क्रम में राजमहल पहाड़ी के अधोभाग में रहने वाले आदि जाति का उल्लेख माली और सौरी के रूप में किया गया था? बताइए किस विदेशी यात्री ने भारत भ्रमण के क्रम में राजमहल पहाड़ी के अधोभाग में रहने वाले आदि जाति, आदि जनजाति मतलब सौरी पहाड़ी के बारे में बात कर, ठीक है। तो इसका होगा मेगास्थनीज, मेगास्थनीज, मेगास्थनीज। इसमें क्या था दोस्तों, ये मेगास्थनीज ने सौर्य पहाड़ी जनजाति का उल्लेख माली या सौर्य के रूप में किया था। सौर्य पहाड़ी का जनजाति का उल्लेख के रूप में किया गया था मैग्ना मेगास्थनीज, ठीक, याद रखना आपको। इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। बिरजिया जनजाति के संबंध में कौन सा सत्य है, सही बताना है। यह झारखंड के एक अल्पसंख्यक आदिम जनजाति है, बिल्कुल सही है। ये अपने पुंडरीक नाग का वंश मानते हैं, सही बात है। यह दो भागों में विभक्त है, सिंदूरिया और तेलिया, बिरजिया सिंदूरिया तेलिया, दोनों बात सही है, ऑल ऑफ these सही है, ठीक है, D is the right answer. निम्न में से किस नृत्य के दौरान महिलाओं के द्वारा चुमावड़ी गीत गाया जाता है? चुमावड़ी बताइए किस टाइम गाया जाता है? चुमावड़ी नृत्य, अंगनाई नृत्य, टुसु नृत्य, जोमनामा नृत्य और सोहराई नृत्य। चुमावाड़ी गीत बताइए कब गाया जाता है ये? तो ये सोहराई गीत के टाइम। कब? सोहराई गीत के टाइम में। भैंस के सींग से निम्न में से कौन वाद बनाया जाता है? भैंस के सींग से, भैंस के सींग से सिंगा बनाया जाता है, नाम ही में है, ठीक है। सरहुल पर्व के संबंध संबंध में कौन सा असत्य है? गलत बताइए कौन है इसमें से। ये ऑप्शन देख लीजिए कौन सा गलत बताइए आप लोग, बताइए। <coughs> चलिए बताइए एक सौ छत्तीस को बताइए, सरहुल पर्व के संबंध में कौन सा असत्य है? गलत पूछा दोस्तों, ठीक है, सही लाभ बताइए। यह पर्व कृषि कार्य आरंभ करने से पूर्व मनाया जाता है सरहुल, ये बात सही है। असत्य बोला ना, हाँ। इसमें पाहन करम डाल के पूजा करता है, पाहन नहीं करता, ठीक है, ये गलत है। सरहुल पूजा फूल का विसर्जन स्थल गिड़वा कहलाता है, याद रखिएगा। सरहुल फूल का विसर्जन स्थल गिड़वा कहलाता है, क्या कहलाता है? गिड़वा, गिड़वा। या फूलों का पर्व सही, इसका आंसर बी हो जाएगा। हो द्रुढ़ के लेखक कौन है? हो द्रुढ़ के लेखक कौन है बताइए? हो द्रुढ़, डब्ल्यू जी आर्चर। हो द्रुढ़, डब्ल्यू जी आर्चर कौन है हो द्रुढ़ के लेखक? W U, W U G Archer, जो भी है हिंदी देख लीजिए, सी हो जाएगा। कोचे कड़वा नाटक के रचनाकार कौन है? कोचे कड़वा, कोचे कड़वा नाटक का रचनाकार कौन है बताइए? कौन है दोस्तों? सोलेमान मुर्मू। कोचे कड़वा सोलेमान मुर्मू इसका नाटक रचयिता है। बोकारो शहर किस नदी के तट पर है? ये दामोदर नदी के तट पर है। झारखंड के सिंहभूम जिले के निम्नलिखित तांबे के खदानों में से कौन सा अभी भी चालू है? सिंहभूम बोला ना, कौन सा जिला? अच्छा सिंहभूम जिला खाली बोल रहा है। चलिए बताइए, तो ये सुरदा हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। सुरदा जो है ये पूछेगा कहाँ पे है, तो ये बताइए कहाँ पे दोस्तों? ईस्ट सिंहभूम, मतलब पूर्वी सिंहभूम में, याद रखना है। सुरदा, सुरदा तो किसके लिए फेमस है? तांबा के लिए, ठीक है, याद रखना है आपको। सुरदा माइंस खदान जो है तांबा के लिए फेमस है और ये पूर्वी सिंहभूम में स्थित है। जगह भी याद रखना है, रट्टा मार लेना है आपको। जग, जगन्नाथ पहाड़ी देवड़ी सूर्य तथा सती मंदिर किस जिले में है? ये तो सारा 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 रांची में है। आर्या का, का संबंध किस क्षेत्र से? आर्या का full form attracting, attracting rural youth in agriculture. Attracting rural Arya, देखिए यहाँ पे ए से अट्रैक्टिंग, are से रूरल, वाई से क्या होगा? यूथ इन एग्रीकल्चर। लिख दे क्या? अट्रैक्टिंग Rural youth in agriculture, याद रखिए, ठीक है। ये कब लागू किया था? आर्या जो था 2017 में लागू किया था, ठीक है। कौन लागू किया था? 2017 में हुआ था। ये किसके था? ग्रामीण युवाओं को कृषि की ओर आकर्षित करने का, ग्रामीण युवाओं को कृषि की ओर आकर्षित करने के लिए लाया गया था आर्या, आर्या योजना 2017 में लाया था, आर्या 2017 में। Attracting rural youth in agriculture. आदिम जनजाति के लोग को आवास निर्माण हेतु कौन सी योजना की शुरुआत की गई है? बताइए। तो बिरसा आवास योजना। कौन सा? क्या हो गया? चलिए, आदिम जनजाति के लोग आवास निर्माण के लिए बिरसा आवास योजना कब लागू किया गया दोस्तों? ये याद रखिएगा 2002 में लागू किया गया था, ठीक है। आदिम जनजाति के लिए बिरसा आवास योजना 2002 में ही लागू किया गया था इसको। मुख्यमंत्री दाल भात योजना के संबंध में कौन सा सही है? अच्छा, सही पूछा है, याद रखना आपको, ठीक है। यह योजना पंद्रह अगस्त दो हज़ार, देखिए मुख्यमंत्री दाल भात योजना पंद्रह अगस्त दो हज़ार ग्यारह को लागू किया गया था। बात इसको डेट याद रखना है। दाल मुख्यमंत्री दाल भात योजना पंद्रह अगस्त दो हज़ार ग्यारह को लॉन्च किया गया था, बात सही है। वर्तमान में सभी प्रखंडों को इस, इसका संचालन सुचारू रूप से किया जा रहा है, सही बात है। इस योजना के तहत अब पाँच रुपया में एक समय का भोजन दिया जाता है, सही बात है, ऑल ऑफ this. अच्छा, इसका नाम चेंज कर दिया, पता है, मुख्यमंत्री दाल भात योजना जो दो हज़ार ग्यारह में लॉन्चिंग हुआ था इसका, इसका नाम चेंज हो गया है वर्तमान में। बताइए क्या नाम है इसका? इसका नाम कर दिया मुख्यमंत्री कैंटीन योजना। क्या कर दिया है? मुख्यमंत्री कैंटीन योजना कर दिया गया, याद रखिएगा, ठीक है। मुख्यमंत्री दाल भात योजना जो दो हज़ार ग्यारह में लाया गया था, उसका नाम बदल करके मुख्यमंत्री कैंटीन योजना कर दिया गया। झारखंड के किस जिले में राज्य सरकार द्वारा संचालित तीरंदाजी अकादमी है? तो सरायकेला खरसावां। कहाँ पे? सरायकेला खरसावां में। इसका आंसर हो जाएगा सी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहियों ने निम्न में से किसे अपना सेना नायक बनाया था? अठारह सौ सत्तावन को। अच्छा डेट है, आपको पता ही होगा इस नाम, 1857 झारखंड से रिलेटेड। पांडे गणपत राय को। किसको? गणपत राय को, गणपत राय को, ठीक है। इसका आंसर सी हो जाएगा। भारतीय थल सेना को ब्रिगेड ऑफ the guards के लॉयंस नायक अल्बर्ट एक्का निम्न में से किस युद्ध में शत्रुओं को हमलों पर हमलों को विफल करके मातृभूमि की रक्षा करते हुए स्वयं शहीद हो गए थे? बताइए।
पढ़िए, बताइए कौन सा, एक बासठ होगा या इकहत्तर होगा? परमवीर चक्र मिलता है इसको ना, इसको अल्बर्ट एक्का को परमवीर चक्र हुआ था, भारत पाक का युद्ध का हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, ठीक है। अल्बर्ट एक्का कहाँ से रहने वाले थे? गुमला जिला के। झारखंड को झारखंड को भारत के कलात्मक नक्शे पर महत्वपूर्ण स्थान दिलवाने वाले चित्रकार हरेन ठाकुर कहाँ के रहने वाले थे? झारखंड को भारत के कलात्मक नक्शे पर महत्वपूर्ण स्थान दिलवाने वाले चित्रकार हरेन ठाकुर कहाँ के रहने वाले थे? ये कहाँ के रहने वाले थे दोस्तों बताइए? ये रांची के रहने वाले थे। कहाँ के? रांची के, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। गायब होता हुआ देश उपन्यास कौन लिखा है? गायब होता हुआ देश बताइए। निर्मला पुतुल, रजत वर्मा, श्रवण कुमार गोस्वामी, रणेंद्र। या रणेंद्र, ठीक है, रणेंद्र, गायब होता हुआ देश रणेंद्र, इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है। बजट, झारखंड बजट में आगामी वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस में एंग्री स्मार्ट ग्राम योजना के अंतर्गत प्रथम चरण में कितने गांवों का चयन किया गया था? एंग्री स्मार्ट ग्राम योजना कितने गांव थे उसके? सौ गांव के थे। कितना? सौ गांव का। चलिए तो हम लोग टोटल चालीस क्वेश्चन कर लिए। उम्मीद उम्मीद है कि आप लोगों को क्वेश्चन मज़ा आ रहा होगा करने में, ठीक है। इस टाइप क्वेश्चन आपको एग्जाम हॉल में देखने को मिलेगा। इस टाइप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना जरूरी है और एनालिसिस भी बहुत बढ़िया चल रहा है और इसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिए हैं, JHARKHAND GK CGL करके प्लेलिस्ट बना हुआ है, हर वीडियो आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।